Hello SPS Astrology lovers, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology दोस्तों आज का सवाल लेते हैं और आज का सवाल हमें भेजा है Let's Crack MPSC इनके चनल का नाम है और इसका मतलब कुछ समझ में नहीं आया क्या है Jupiter conjunction with 7th Lord, does it means native will have more than one marriage? इन्होंने पूछा है कि गुरू अगर 7th house के Lord के साथ होता है तो क्या एक से ज्यादा शादियां होती है देखिए इसमें हम 7th house के बारे में बात नहीं करेंगे इसमें हम बात करेंगे कि गुरू अगर फर्स्ट हाउस के लौट के साथ, सेकंड हाउस के लौट के साथ, थर्ड हाउस के लौट के साथ, किसी भी हाउस के लौट के साथ कहीं प्लेस्ट होता है, तो उसकी कारण क्या होता है, तो बात करते हैं कि जुपिटर अगर फर्स्ट ह हाउस के लौट के साथ है तो एक से ज्यादा नाम से आप प्रख्यात हो सकते हैं यानि आपके एक से ज्यादा नाम हो सकते हैं एक से ज्यादा आपकी पहचान हो सकती है जुपिटर अगर सेकंड हाउस के लौट के साथ होता है तो वैलू एंड वैल्थ को इंक्रीज करता है औ और जो भी आपके siblings हैं, उनका संबन थड़ा उससे है, तो इसका मतलब यह हुआ कि एक से ज़्यादा skill आपके इंदर हो सकता है, यानि आप हो सकता है कोशिश करें कि चलो मैंने एक चीज सीख ली है, दोसी चीज भी सीख लेता हूं, दूसर certificate भी मिल जाएगा, तीसरा भी मिल चौछा भी मिल जाएगा, तो एक से ज़्यादा skill आपके इंदर हो सकते हैं, और आप एक skillful person हो सकते हैं, और जो भी आपके younger siblings हैं, वो भी एक से ज़्यादा हो सकता है यानि हो सकता है कि आपके दो बिदर हों, दो sister हों, तीन बिदर हों, छार sister हों, इस टाईप से है, उन्होंने दो शादी की हो, तो इस तरीके से चीज़ें हो सकती है, और एक से ज़्यादा आपके घर हो सकते हैं, एक से ज्यादा गाड़ियां हो सकती है, फिब्ध हाउस के लोट के साथ अगर जुपिटर होता है, तो multiple relationship में आप आ सकते हैं, यानि एक से ज्यादा लविंग पार्टनर और एक से ज़्यादा बच्चे बच्चे हो सकता है आफ के 2 Bच्चे हो तीन बच्चे हो चार बच्चे हो और creative जो talent होगा आप के अंदर वह दो भी एक से जजाधा हो सकता है कि एक तरफ आप singer हो और दूरी आप printer हो या Writer हो और दो-तीन टाइप के आपके अलग-अलग profession हो सकते हैं, यानि अलग-अलग आप जॉब कर सकते हैं, कि morning की shift आपकी कहीं और है, और afternoon की कहीं और है, या evening की कहीं और है, जैसे बहुत सारे लोग काम करते हैं, कि कहीं जा रहे हैं, और फिर शाम को वहां से आते हैं, फिर अपना कुछ गाड़ी वाड़ी का काम कर रहे हैं गाड़ी लेके निकल जाते हैं कि चलो और थोड़ी सी कमाई कर लेते हैं तो एक से ज़्यादा आपकी नौकरी हो सकते हैं यानि एक से ज़्यादा चीजों में आप सर्विस प्रवाइड कर सकते हैं है सेवंघ्न तायुस के लॉट के साथ जूपिटर होता है तो एक से ज्यादा मैरिश हो सकती है यह utan के मल्टीपल पार्टनर सो सकते हैं मल्टीपल बिजनिस पार्टनर सो सकते हैं और मल्टीपल ट्रेट्स आपके हो सकत Iарani एक से ज्याद़ बिजनिस वाइफ है या दो-दो husband है तो उनके दो-दो परिवार हो सकते हैं जुपिटर अगर 9th house के लौट के साथ होता है तो एक से ज़्यादा father दो father एक father वो जिन्हों ने आपको जनम दिया है दूसरे father वो जो आपको पाल रहे हैं या दो लोगों को आप पिता समान मान सकते हैं 10th house म आपके दो अलग-अलग career हों दो अलग-अलग आपके profession हो 11th house के लौट के साथ अगर जुपिटर बैठता है तो एक से ज़्यादा बड़े भाई हो सकते हैं हो सकता है आपके दो भाई हो तीन भाई हो चार भाई हो एक से ज़्यादा friends हो सकते हैं friends तो वैसे ही बहुत посмотреть हो सकता यानि अलग-अलग countries में एक घर हो पकाँ है दूसरा घर आपका इंडिया की और टो एक से जादा countries में आपका travel हो सकता है और और यस जादा अलग-अलग में आपका belief हो सकता है जैसे आपके कोई spiritual गुरु पहले कोई और थे बाद में कोई और होगे और दो-दो spiritual गुरु को आप मानते हैं इनको फॉलो करते हैं कि आज मैं आपको बताया कि जुपिटर अगर अलग-अलग प्लेनेट्स के साथ बैठता है और वो जो प्लेनेट्स हैं अगर अलग-अलग हाउसिस के लौट्स होते हैं तो उसका क्या इंपेक्ट हमारी लाइफ में पढ़ता है अगर आप भी जाना चाहते हैं अपने जुपिटर के बारे में या प्लेनट्री पोजिशन के बारे में तो उसके लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप हमसे बात करना चाहें चाहें तो आप हमारी व